देखो physics के अंदर दो terms होती है, एक होता है speedometer और दूसरा odometer, तो चलिए मैं आज आज आपको दिखाता हूँ, इसमें speedometer and odometer को, देखो, जैसे इसमें 0, 20, 40, ये वाली scale दिखाई दे रही है न, ये है speedometer की, ठीक है, और यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है, ये kilometer के अंदर, जो इसने आज तक जितनी distance travel करी है, वो, जैसे 27,507 km, इसने अभी तक इतना distance travel किया, तो ये जो आपको दिखाई दे रहा है, वो है odometer, और ये उपर वाला जो आपको दिखाई दे रहा है, वो है speedometer,